Sarhad Ke Us Paar में खुशामदीद, स्वागत। आज हम फिर से बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन के क्राइसिस के ऊपर। रूस ने यूक्रेन का फुल स्केल इन्वेजन कर दिया है, उनके ऊपर पूरी तरह से हमला बोल दिया है। इस हमले के बाद दुनिया भर के जितने भी बड़े लीडर्स हैं उन सब ने रूस के इस इकदाम को कंडेम किया है, उसकी कड़ी निंदा की है। प्रेसिडेंट बाइडन ने और ज्यादा उनके ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं, लेकिन अभी तक रूसी बैंकिंग सिस्टम के ऊपर जो है सैंक्शंस नहीं लगाए गए हैं, जो कि सबसे ज्यादा सीवियर किस्म के सैंक्शंस माने जाते हैं। जब आप उनके स्विफ्ट बैंकिंग बिल्कुल बंद कर दें, लेना देना जो है रूस के साथ वो दुनिया भर के तमाम मुल्कों का काट दें, वो अभी तक नहीं हुआ है। जी सेवन कंट्रीज ने भी इसे कंडेम किया है, यूनाइटेड नेशंस ने भी इसे कंडेम किया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को फोन किया और उनसे सीज फायर की मांग की और ये कहा कि आप डायलॉग से अपने मामलात को ठीक करें, लेकिन उन्होंने कंडेम नहीं किया। आज के प्रोग्राम में इन्हीं तमाम इश्यूज पर बात करेंगे कि आखिर दुनिया किस हद तक जाके यूक्रेन की मदद कर सकती है। हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर Hamid Bashani साहब ने। प्रोग्राम में खैर मकदम है बशानी साहब।
Thank you जनाब, शुक्रिया।
बशानी साहब, सब ने शदीद मजम्मत तो कर दी है, लेकिन उसके आगे कोई भी कदम नहीं उठाना चाहता। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को ले लें, जी सेवन कंट्रीज हैं, उसके बाद अमेरिकन्स हैं, छोटे छोटे मुल्क, उन्होंने भी कंडेम किया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी बात की, जैसा मैंने कहा शुरू में, लेकिन आगे बढ़ के रूस के खिलाफ कोई मिलिट्री एक्शन नहीं लेना चाहता। आप इस पूरे मसले को किस तरह से देखते हैं? आखिर दुनिया एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट और एक ऐसे मुल्क को जो कि सबके सामने बिल्कुल ये बात साफ है कि यूक्रेन यहाँ पर एक विक्टिम है, एक बड़ी सुपर पावर के हाथों जलील हो रहा है और हम तमाशा देख रहे हैं। आप क्या कहेंगे, क्या दुनिया ने यूक्रेन के लोगों को फेल कर दिया है?
देखें जी, ये तो स्टेटमेंट मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा इसके मुख्तलिफ पहलू हैं। पहली बात यह है कि जो लोग दुनिया की पॉलिटिक्स को समझते हैं वो पहले से ये जानते थे कि इसमें नेटो जो है वो मिलिटरीली कोई एक्शन नहीं करेगा, बल्कि ये तासर दे के कि जी हम अगर रूस ने ऐसा किया तो हम कर देंगे। इसके नतीजे में यूक्रेनियन लोगों को एक तरह की फॉल्स होप जिसको कहते हैं उनमें क्रिएट करके तो उनको मिसगाइड करने वाली बात थी। चूँकि ये बात डे वन से क्लियर थी कि ये इस तरह का कोई अमल नहीं करेंगे। और उसकी वजह जो है वो मुख्तलिफ़ जगहों पे जो इनकी आपस में इस तरह की कन्फ्रंटेशन हुई है रूस की और नेटो की, उसमें हमने देखा है कि ये यही पैटर्न रहा है। और दूसरी बात ये है कि जैसा कि हमने पहले कई प्रोग्रामों में बात की इस पे कि जो बैलेंस ऑफ पावर है, जो ताकत का तवाज़ुन है, वो यहाँ पे इस तरह का है कि रूस कोई मामूली दर्जे का कोई मुल्क नहीं है मिलिटरीली स्पीकिंग, कि उस पे जो है इतनी आसानी से या इतनी जल्दी जल्दी जो है वो अटैक की जाए। और ये जो बातें हो रही थी कि हम कुछ करेंगे, ये सिर्फ इस वजह से हो रही थी ताकि किसी न किसी तरीके से रूस को इस तरह की जो है वो अटैक करने से रोका जा सके, जो कि वो रुका नहीं। और ज़ाहिर है उनकी अपनी कैलकुलेशंस हैं। तो इस हिसाब से मैं ये समझता हूँ कि अब ये कहना कि जनाब इनको फिलफोर को अटैक कर देनी चाहिए या वहाँ पे कोई मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में चले जाएं, फ़ौजें भेज दें, तो मैं समझता हूँ कि ये भी दुरुस्त नहीं है। डिस्पाइट the fact कि यूक्रेन के साथ कितनी ज़्यादती हुई या वो किस तरह का विक्टिम है, ये एक बिल्कुल डेफिनेटली एक जस्टिफाइएबल किस्म का सवाल है। लेकिन उसका जवाब क्या जंग है, और क्या ये मुमकिन है कि नेटो जो है वो अपनी मिलिट्री माइट के साथ यूक्रेन पे अगर रूस पे हमलावर होता है यूक्रेन की टेरिटोरी पे, तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? Millions of people will be killed instantly और millions of people will be displaced और मिलियंस ऑफ पीपल जो है वो फिजिकली जो है वो चैलेंज हो जाएंगे, जो कि ज़ाहिर है यूरोप के अंदर ये सारी बात मैं जो है कर रहा हूँ। आप देखेंगे यूक्रेन से बेल्जियम कितना दूर है, जर्मनी कितनी दूर है, फ्रांस कितना दूर है। तो ये एक बहुत बड़ी हाईली पॉपुलेटेड किस्म की टेरिटोरी है जिसके अंदर इस तरह की दो ताकतों के दरमियान जंग जो है वो किसी तरीके से भी एडवाइजेबल नहीं है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि नेटो ऑल्दो के it failed to the people of जो है यूक्रेन इन ए सेंस के उसको इतनी हाइप क्रिएट करके उनको फॉल्स होप नहीं देनी चाहिए थी, लेकिन नेटो को ये बहरहाल जो है ये स्ट्रेटजी मैं समझता हूँ कि वार में ना जाने की स्ट्रेटजी एक दानिशमंदाना स्ट्रेटजी है, चूँकि ये जो सिचुएशन है, ये जो स्पॉट है, इसके अंदर किसी तरह की वार मैं नहीं समझता कि इनके किसी भी तरीके से किसी भी फरीक के हक में जाती है।
बशानी साहब, इसका मतलब ये है कि दुनिया ये कैलकुलेट कर रही है कि अगर नेटो ने जंग की रूस के ऊपर तो हो सकता है मिलियंस में लोग मारे जाएं, तो वो बड़ी कैजुअल्टीज ना हो, इसलिए अगर रूस अपनी हद से आगे बढ़ के यूक्रेन पे कब्जा करता है तो वो हो जाने दें। कल को इसी तर्ज पर अगर चीन ताइवान पर हमला करता है तब भी क्या नेटो का यही रुख होगा?
नहीं, देखें, ये बिल्कुल ऐसी बात नहीं है कि जी कब्ज़ा कर लेने दें तो इसका मतलब ये है कि दुनिया यूक्रेन को बिल्कुल अबेंडन कर रही है और रूस उस पर कब्ज़ा कर लेगा, बात ख़त्म हो जाएगी, ये बात नहीं। एक स्ट्रेटजी तो उन्होंने इन प्लेस की हुई है, लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे दो बड़ी ताकतों के, दो बड़े ब्लॉक्स के आपस में मफादात का टकराव है, जिसको समझने की ज़रूरत है। और जहाँ तक रूस का ताल्लुक है, रूस जिस तरीके से उसकी जो स्टैंडिंग है वो बड़ी क्लियर किस्म की है कि उनको को बहुत बड़े पैमाने पे अवाम के सामने या पार्लियामेंट के सामने, राय आमा के सामने या मीडिया के सामने जवाबदेह नहीं होना है। इसलिए वो इस तरह के बहुत सारे डिसीजन कर सकते हैं जो वेस्ट के लिए करना बहुत बड़ा मुश्किल काम है। मैं इस पे देख रहा था कि ये जो सिचुएशन आज ये बना के पेश की जा रही है जी कि कल जो है वो यूक्रेन ने अटैक कर दी, आ, इसने रूस ने यूक्रेन पे, और इसको एक अचानक एक चीज़ बना के पेश किया जा रहा है। इसमें मैं ये देख रहा था कि नवंबर में जो रिपोर्ट्स आई हैं और जो स्पेसिफिकली जो प्रावदा में रिपोर्ट होती रही हैं, जो रूसी न्यूज़पेपर है, उसके अंदर के नवंबर में उन्होंने अपनी जो वो आबदोज़ें थी, न्यूक्लियर आबदोज़ें, उनको एक्टिवेट करके तो उनके बेस से निकाल के उनको मुख्तलिफ जगहों पे रवाना कर दिया था। हालत जंग से जो होती है हाई अलर्ट सिचुएशन के अंदर, that means के नवंबर के शुरू में रूस ने जो है वो तैयारी करनी शुरू कर दी थी जंग के लिए, और जस्ट इन केस if के नेटो अटैक करता है या United State of America attack करता है तो उसका जवाब कैसे दिया जाएगा। और उसकी एक और चीज़ जो प्रावदा ने रिपोर्ट की वो ये कि जनवरी के शुरू में यू एस जो है कोस्ट के नज़दीक एक रूसी आबदोज़ जो है वो नमूदार हुई, यानी अपीयर हुई, जिसके ऊपर जो है वो जो बलास्टिक मिसाइल हैं, जो आठ war heads nuclear nuclear war heads लगे हुए हैं, जो कि इस कैपेसिटी में है कि वो पूरे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की जो मेन टेरिटोरी है उसको डैमेज कर सकती है थ्रू न्यूक्लियर वार हेड्स। तो वो जो आबदोज़ है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की मिलिट्री ने डिटेक्ट नहीं की, बल्कि वो जब सरफेस पे अपीयर हुई खुद डेलिबरेटली तो उनको पता चला कि आबदोज़ हमारे पानियों के नज़दीक ये क्यूबा के इर्द गिर्द जो है वो मौजूद है। अब अब इसका मतलब ये है कि ये इस तरह के मुल्क के साथ जिसके पास इतने मॉडर्न किस्म के मीन्स ऑफ डिस्ट्रक्शंस हैं मुख्तलिफ शक्लों में, ख्वाह वो आबदोज़ें हों, न्यूक्लियर हथियार हों, वार हेड्स हैं, मिसाइल्स हैं, और ऑन टॉप ऑफ that एक साइबर टेक्नोलॉजी है जिसने पहले ही जो है वो बहुत सारी वेस्टर्न पावर्स को घुटने टेकने पे मजबूर किया हुआ है। उसके साथ आप वार में जाने से पहले गौर व करते हैं कि इसकी तबाही और बर्बादी की स्केल क्या होगी, और स्पेसिफिकली जब वार आप लड़ते हैं अपनी टेरिटोरी में, Ukraine is not very far from Western Europe, तो इस सिचुएशन में ज़ाहिर है कि मैं समझता हूँ कि ये इनका बड़ा अच्छा डिसीजन है कि अगर ये वार को अवॉइड करते हैं, चूँकि इनके मकासद ऑलरेडी बड़ी हद तक पूरे हो गए हैं। इसमें पहला मकसद जो इनका पूरा हुआ है वो जो इस रूस की इस अटैक की वजह से यूक्रेन में नेटो जो इरेलीवेंट हो गया था, और even United State of America में ये समझा जा रहा था कि नेटो की ज़रूरत अब ख़त्म हो गई है, और प्रेसिडेंट ट्रंप जैसे लोग जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने भी ये कहना शुरू कर दिया था कि ये एक मरी हुई भैंस है और इसको जो है डिस्पोज ऑफ कर देना चाहिए और इस पर ये हम जो पैसे लगा रहे हैं और जो हम इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं इसकी ज़रूरत नहीं। ये जो है इस सिचुएशन में एक बहुत बड़ी तब्दीली आ गई है। अब नेटो एक बार फिर मैं समझता हूँ कि वो जो एटीज़ और नाइन्टीज़ वाली कोल्ड वार थी उसकी शक्ल में दोबारा जो है वो इसको रीऑर्गेनाइज किया जाएगा। उसमें बहुत सारे ऐसे मुल्क शामिल हो जाएंगे इस खौफ की वजह से जो कुछ यूक्रेन में हुआ, उसमें जो न्यूट्रल स्टेट्स हैं ईस्टर्न यूरोप में या इवन स्वीडन और फिनलैंड जैसी स्टेट्स हैं वो भी मेरे ख्याल में इसका हिस्सा बनेंगी, चूँकि ये अब ये समझा जाएगा कि जो old days of cold war थे वो वापस आ गए हैं और अब इनसे बचने का तरीका यही है कि आप किसी एक ब्लाक की प्रोटेक्शन लें, और ज़ाहिर है इन मुल्कों के लिए यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जो है फर्स्ट स्पॉट है जिससे वो इस तरह की प्रोटेक्शन ले सकते हैं। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि अगर इनका कोई मकसद इस तरीके से करीब करीब था कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की जो सुपरमेसी थी इंटरनेशनली उसको जो धचका लगा था और उसके जो एतमाद को धचका लगा था ट्रंप की पॉलिसियों की वजह से, वो मैं समझता हूँ कि रिवाइव हुआ है और इसका इनको बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है और ये ज़ाहिर है कि एक सुपर पावर के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। अब ये बात नहीं है कि ये they will just walk away from Ukraine के ठीक है जी रूस ने हमला कर दिया, उसके लिए उनके पास एक स्ट्रेटजी है और उसके दो फोल्ड स्ट्रेटजी है। एक ये है कि वो इकोनॉमिक सैंक्शंस जो हैं वो स्टेप बाय स्टेप लेंगे, Maybe not that drastic के बैंकों पे कब्जा कर लें या इस तरह एकदम, लेकिन step by step up to that point जा सकते हैं। और दूसरा ये है कि वो यूक्रेन के अंदर शुरू करेंगे अपनी जो है वो गोरिल्ला वार, जिसको प्रॉक्सी वार आप कहते हैं, जिसमें कि आर्म रेजिस्टेंस जो है वो यूक्रेन की पॉपुलेशन से कराई जाएगी, जिस तरह अफगानिस्तान में हुआ था, उसके साथ गोरिल्ला जंग छेड़ी जाएगी, उनको असला दिया जाएगा, उनको पैसा दिया जाएगा, और उसके नतीजे में ये एक तवील किस्म की आ, मैं समझता हूँ कि प्रॉक्सी वार बन सकती है, जिसका के बड़ा डिस्ट्रक्टिव किस्म के असरात पड़ेंगे यूरोप पर और पूरी दुनिया पर अल्टीमेटली।
यूक्रेन की आबादी तकरीबन पैंतालीस मिलियन के करीब है। एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि रूस वहां पर एज सच कोई कब्जा नहीं करना चाहता, वो सिर्फ उस हद तक जाएगा कि वहां पर एक कोई रिजीम चेंज हो जाए या वहां के वो हालात इस तरह के बन जाएं कि लोग जो हैं आने वाले सौ सालों तक भी नेटो की तरफ या वेस्ट की तरफ देखना छोड़ दें। आपका क्या ख्याल है? आप भी क्या कोई ऐसी ही सूरत हाल बनती हुई देख रहे हैं या फिर आप ये समझ रहे हैं कि रूस मुकम्मल कब्जा चाहता है यूक्रेन के ऊपर?
देखें जी, रूस के जो स्ट्रेटेजिक दानश्वर हैं और जो पुराना जो मिलिट्री माइंड है, उसका ख्याल ये है कि ये जो डिसइंटीग्रेशन हुई थी सोवियत यूनियन में और रियासतों को आज़ाद किया गया था, ये यूक्रेन की सूरत में गलती हो गई थी। गलती ये हो गई थी कि यूक्रेन दूसरी स्टेट्स की तरह नहीं था, बल्कि उसके अंदर एक बहुत बड़ी जो एथनिक पॉपुलेशन थी, जो रशियन स्पीकिंग लैंग्विस्टिक और जो है एथनिक हवाले से जो रूसी लोग थे, तो उस वक्त जो है ये पूरे यूक्रेन को इस तरह अलग करने के बजाय वहाँ पे जो इतनी स्टेटें बनी, आप वहाँ देखें कि युगोस्लाविया टूटा, हंगरी, बल्गारिया, चेकोस्लोवाकिया, ये पूरे ईस्टर्न यूरोप में जो डिसइंटीग्रेशन और बाल्कनाइजेशन जिसको हम कहते हैं, उससे यूक्रेन को बचना नहीं चाहिए था, बल्कि वहाँ भी जो ये रशियन स्पीकिंग नस्ल के लोग हैं इनको अलग स्टेट होनी चाहिए थी, जो कि गलत हो गया। और अब हम उस गलती को रेक्टिफाई कर रहे हैं जो अभी पुतिन ने किया। पहले उसने दो हज़ार चौदह में क्रीमिया में किया और अब यहाँ डे डे बिफोर येस्टरडे जो है उसने दो रियासतों को जो है वो रिपब्लिक, वो जो इंडिपेंडेंट जो है वो डिक्लेयर किया। तो इसमें मुझे ये लगता है कि वो पूरे यूक्रेन पे ज़ाहिर है कब्ज़े के बारे में नहीं सोचते, क्योंकि वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इतनी बड़ी पॉपुलेशन और रकबा, यूक्रेन अब भी मेरे ख्याल में यूरोप का दूसरा बड़ा मुल्क है, और ज़ाहिर है अगर पॉपुलेशन आपके ख़िलाफ़ है, और यूक्रेनियन को हिस्टोरिकली जो है, जो दूसरे यूक्रेनियन है नॉन रशियन स्पीकिंग, <coughs> उनको प्रॉब्लम है कि हमारे साथ पहले भी ज़्यादती हुई थी। पहले जब वो सोवियत यूनियन के साथ शामिल हुए थे Socialist Republic of Soviet Union, उसमें भी पॉपुलेशन, हाँ, वो एक बड़ा ख्याल ये है कि स्टालिन के दौर में जो उन वहाँ पे जो है वो भूख की वजह से और फाका कशी की वजह से मिलियन लोग जो है मारे गए थे, उसको भी वो अपनी हिस्ट्री का एक डार्क चैप्टर और एक ट्रेजिक सीन के तौर पे अभी तक वो रखे हुए हैं।
जी जी, रूस के इनकलाब के बाद।
बहुत सारे ग्रजेस हैं अगेंस्ट रशिया, और अभी जो उनका कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है रूसी एथनिक ग्रुपों के साथ, उसमें भी ये एक फैक्टर है। चूँकि जो रूसी एथनिक ग्रुप है वहाँ पे वो समझता है कि हमारे कल्चरल, लिंग्विस्टिक और हिस्टोरिकल राइट्स जो हैं उनको सुप्रेस किया जा रहा है यूक्रेनियन गवर्नमेंट और कुछ ऐसे प्राइवेट ग्रुप्स हैं। उनका ब्लेम तो ये भी है कि यहाँ पे प्रो नाजी जो राइट विंग ग्रुप हैं उनको भी हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है और उनको फाइनेंस किया जा रहा है, आर्म्स दिए जा रहे हैं, जो कि is a very serious charge when it comes to Europe। तो इस हिसाब से ये रूस की स्ट्रेटजी मेरे ख्याल में यही होगी कि यहाँ पे इस तरह की रियासतें जो बन गई हैं या बना दी गई हैं, इनको फुली इंडिपेंडेंट रियासतें बनाया जाए और मुमकिन है इवेंचुअली इनको बाद में रूस में मर्ज भी कर दिया जाए, तो भी मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी बात होगी। तो इसलिए वो they are not there to go back just after fighting a war, वो उससे कोई नतीजा निकालना चाहते हैं ताकि ये यूक्रेन जो है इसको नेटो के लिए अगर ये इन फ्यूचर में इसको अड्डा बनाने की कोशिश की जाती है या इसको इस्तेमाल किया जाता है तो उनके पास इसका मुतबादल मौजूद हो।
लेकिन क्या इतनी बड़ी आबादी के साथ में एक लंबी जंग में जाना रूस के फायदे में है?
नहीं, आबादी के साथ तो ज़ाहिर है डेफिनेटली फ़ायदे में नहीं, ना ही वो जाएंगे। मेरे ख्याल में वो तो यूक्रेनियन फ़ौज के साथ ही जो उनका तसादम होगा, लेकिन आबादी को एक्टिवेट किया जाएगा नेटो की तरफ से एज ए रेजिस्टेंस, जिस तरह के अफगानिस्तान में हुआ था।
हम्म।
तो उसके फिर नुकसानात भी ज़ाहिर है सामने होते हैं कि जब आप आबादी को इस तरह मुसल्लह करते हैं, सिविल पॉपुलेशन को, और उनको जंग में झोंकते हैं, ख्वाह रेजिस्टेंस के नाम पे झोंकें या गोरिल्ला जंग के नाम पे झोंकें, तो उसका जो फॉल आउट होता है वो हम अफगानिस्तान में आज भी देख रहे हैं। तो ये एक मैं समझता हूँ कि ट्रेजेडी होगी जो क्रिएट हो रही है इन the making, और इसको अगर कोई स्टॉप कर सकता है तो आज भी इसका तरीका है डायलॉग और नेगोशिएशन।
ठीक।
अदरवाइज ये एक बड़ा खौफनाक अमल है जिसका बहुत ही नुकसान होगा सबको।
जी, हिंदुस्तान की तरफ आते हैं। दुनिया भर के जो न्यूज़पेपर्स हैं उनके अंदर एक सवाल कहीं ना कहीं पूछा जा रहा है कि इंडिया का क्या स्टांस है इसके ऊपर, इसमें कोई क्लैरिटी आनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अभी तक रशियन प्रेसिडेंट से बात तो की है, लेकिन इस पूरे के पूरे इन्वेजन को कंडेम नहीं किया है। आप क्या समझते हैं कि क्या वजह है कि उन्होंने अभी तक इसे कंडेम क्यों नहीं किया?
नहीं, देखें, कंडेम करने के बाद तो बात ख़त्म हो जाती है ना। That means कि आप फिर वही वेस्टर्न ब्लॉक का हिस्सा हैं जो मिलजुल के इस वक्त अरब मुल्क से उसकी कंडेम करने का बयान आ रहा है।
हम्म।
तो ज़ाहिर है इंडिया ये एक जो है वो बात तो रखना चाहता है ना कि कम अज़ कम रूस को एकदम ज़ाया नहीं कर सकता, जो उनके हिस्टोरिकल रिलेशनशिप हैं, जो ताल्लुक़ रहा है, वो रूस एक इम्पॉर्टेंट मुल्क है इंडियन मफादात के लिए भी बहुत हद तक। यूनाइटेड स्टेट्स नेशन के अंदर वीटो पावर है, एक बहुत बड़ा असला का एक इम्पॉर्टेंट जो है वो उसके पास है। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए ज़ाहिर है इंडिया के लिए ये बहुत बड़ा एक ड्रास्टिक बात होगी कि वो उसको कंडेम करें, खुसूसन एक ऐसे इशू पे जिससे बराह रास्त इंडिया का कोई बहुत बड़ा ताल्लुक नहीं बनता। लेकिन इनडायरेक्टली इवेंचुअली अगर ये वार इंटेंसिफाई होती है तो फिर इंडिया और चाइना दोनों को साइड्स लेनी पड़ेंगी इस पे।
हम्म। जी, मैं यही पूछने वाला था आपसे कि आखिर कब तक ये खामोश रह सकते हैं? चीन की तरफ से भी बयान आया है और वो भी बड़ा ही नाप-तोल के उन्होंने इस बयान को दिया है कि जी आप डायलॉग के जरिए कुछ करें, और मगर उन्होंने रशिया को कंडेम नहीं किया है। आपने भारत और रूस के जो हिस्टोरिकल रिलेशंस हैं उनकी बात की, तो हिस्टोरिकल रिलेशंस तो कांग्रेस के ज़माने के बनाए हुए हैं, पंडित नेहरू के खुसूसन। उन्हीं का सबसे बड़ा किरदार रहा है भारत और रूस के ताल्लुकात में। वो पंडित नेहरू जिनको प्राइम मिनिस्टर मोदी अपनी हर स्पीच के अंदर कोसते रहते हैं, उनके ऊपर इल्जाम लगाते रहते हैं। तो एक ऐसे इंसान के बनाए हुए ताल्लुकात की प्राइम मिनिस्टर मोदी को या आज की जो मौजूदा हुकूमत है उन्हें क्यों परवाह करनी चाहिए? भारत और रूस के दरमियान जो बायलैटरल ट्रेड है वो तकरीबन नौ बिलियन डॉलर की है, जिसमें से ढाई बिलियन के करीब हम बेचते हैं और बाकी जो रिमेनिंग अमाउंट है छह साढ़े छह बिलियन वो वहां से आता है, हमारे यहाँ पे इंपोर्ट्स होते हैं। तो ये दोनों ही मुल्कों के हिसाब से देखें तो हमारी जो ए, हमारी ओवरऑल जो ट्रेड है उसका दो परसेंट से भी कम है। तो फिर भारत को ऐसी क्या मजबूरी है कि वो कंडेम नहीं कर पा रहा? ताल्लुकात इन इनके तो बनाए हुए नहीं हैं। जफियां सबसे ज्यादा जो डाली हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, तो वो तो अमेरिकन प्रेसिडेंट्स को डाली हैं और ये कहा है कि हमारे जो रिश्ते हैं वो we are natural partners. ये बात उन्होंने बार बार जाके अमेरिका में कही है और भारत में भी कही है। तो हम क्वाड के मेंबर हैं, वो क्वाड जो कि चीन के खिलाफ बनाया गया है। तो फिर हमारी, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि ऐसी क्या मजबूरियां हैं। हम जाना चाहते हैं वेस्ट की तरफ, लेकिन रूस को भी साथ लेकर चलना चाहते हैं। दो नावों पे आखिर कब तक सवार रहेंगे?
देखें जी, दो बातें हैं। एक तो ये रेलिवेंट नहीं है कि ये ताल्लुक किसने बनाया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू के ख़िलाफ़ कोई बात करना उनकी पाल, पार्टी पॉलिटिक्स हो सकती है, क्योंकि अगर आपने कांग्रेस को डिफीट करना है तो ज़ाहिर है पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है एक लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर है when it comes to Congress.
ठीक है। हुँ।
तो आप उसको टारगेट करेंगे तो आप कांग्रेस को टारगेट कर रहे हैं, तो वो तो एक प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में समझा जा सकता है और ये हिस्ट्री में होता आया है। उनके मुस्लिम मुल्क जो हैं वो अपने डिग्निटरीज़ को और इस तरह के लोगों को भी तनकीद का निशाना बनाते हैं when it comes to popularity और वोट। ये हो गई इसका एक पहलू जो वहाँ पे है इंटरनल इंडियन कंजम्पशन के लिए। लेकिन जहाँ तक रूस का ताल्लुक है तो रूस जो है is a too important allies for India international politics में।
हुँ।
सिर्फ एक कश्मीर इशू को ले लें कि रूस की वजह से जो सर्वाइवल की है इंडिया ने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, जब एक वक्त में पूरा वेस्टर्न ब्लॉक जो है वो इंडिया के पीछे पड़ गया था, जब के सीटो सेनिटो वगैरह के दौर में, जिसमें अमरीकियों से लेके ऑस्ट्रेलियंस और कैनेडियंस और बेल्जियम और सारे जो ये मुल्क मिल के तो इस बात पे तुल गए थे कि इंडिया को कश्मीर से निकल जाना चाहिए। और ये जो बार बार करारदादें पेश होती थी और हर कमीशन जो बनता था यूनाइटेड नेशन का, उसमें अमरीकी नुमाइंदा होता था। तो उस वक्त अगर कोई मुल्क जो है वो इंडिया के साथ खड़ा हुआ है अनकंडीशनल और कंसिस्टेंटली, तो वो सोवियत यूनियन था। ज़ाहिर है अब सोवियत यूनियन नहीं रहा, लेकिन वो उसकी हिस्ट्री को और लेगेसी को रशिया जो है वो ऑन कर रहा है और लेके साथ चल रहा है। तो मैं नहीं समझता कि वो महज़ इस वजह से नरेंद्र मोदी साहब या कोई इंडियन लीडर जो है वो रूस को इतने जल्दी ज़ाया कर सकता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस बड़े निकल सकते हैं। वो कॉन्सिक्वेंसेस निकलने से पहले ही इमरान खान जो है जाके तीन घंटे जो है वो पुतिन के साथ बैठ के अपनी कहानी सुना के आया है, दो तीन कहानियां बल्कि सुना के आया है कि मैं जब इंग्लैंड में क्रिकेट खेलता था तो क्या होता था, दुनिया में ये जो इस्लामोफोबिया है इसके बारे में मैं क्या जानता हूँ, रूस के बारे में मैं आपसे मुमकिन कह चुके हूँ कि ज़्यादा जानता हूँ। तो ये चीज़ें ऑलरेडी उन्होंने मसला कश्मीर भी उठा दिया है वहाँ पे। तो इसमें इंडिया इस तरह की कोई, मैं नहीं समझता कि कोई एडवेंचर करेगा स्पेसिफिकली कि जब यूक्रेन के साथ इंडिया का कोई उस तरह का कोई बहुत इम्पॉर्टेंट किस्म की जरूरत भी नहीं है, अगर है भी तो थ्रू नेटो है और इंडिया नेटो का मेंबर भी नहीं है। तो इसमें जो है वो गवाह चुस्त और मुद्दई सुस्त वाली कहानी बन जाती है।
ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन एक इवेंट ऐसा हुआ अभी हाल ही में जो कि भारत को सोचने पर मजबूर करेगा, और वो ये है कि विंटर ओलंपिक्स के दरमियान रूस और चीन ने जो आपस में समझौता किया है, और वो समझौता भी इस लेवल का कि वो एक दूसरे को आखिरी हद तक हर इशू के ऊपर बैक करेंगे। इस तरह की कोई ट्रीटी नहीं है भारत और रूस के दरमियान। जितने गहरे ताल्लुकात आज चीन और रूस के हैं उतने हमारे नहीं हैं। दो साल पहले जब ये जो गलवान के अंदर रिपोर्ट्स आनी शुरू हुई थी और ये क्राइसिस डेवलप हुआ सारा, तो हमने ये देखा कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर फौरी तौर पे रूस गए उनसे हथियारों की डिमांड करने के लिए। अगर आज या फ्यूचर में कोई चीन के साथ हमारा कॉन्फ्लिक्ट होता है तो क्या भारत फिर दोबारा रूस के पास हथियार लेने जा सकता है? उन्होंने बिल्कुल साफ कर दिया है कि उनको अगर चुनना पड़ेगा भारत या चीन में से, तो वो तो चीन के साथ खड़े हैं। फिर हम कहां खड़े हैं? पाकिस्तान, रशिया और चीन की तो आज नेचुरल अलायंस बनती है और आने वाले टाइम में हम देखेंगे कि ये ताल्लुकात और भी गहरे होंगे।
देखें जी, ये डिपेंड करता है कि चीन क्या पोस्चर इख्तियार करता है।
हम्म।
कोई मुआहिदा कर लेना या बहुत बड़ा एक थीसिस लिख देना फाइव थाउजेंड वर्ड्स पे कि हमारे ये ये ताल्लुकात होंगे, उसका जो टेस्ट और ट्रायल है वो ये है।
चीन के पोस्चर पे आपको क्या क्या कोई शक है भारत को लेके?
नहीं, ये यूक्रेन को लेके कि जो रूस के साथ उन्होंने अपने एक नया जो मुआहिदे किए हैं और नए ताल्लुकात की जो तजदीद की है, उसमें देखना ये है कि क्या इन प्रैक्टिस चीन उसके साथ खड़ा होता है या नहीं।
हम्म।
चूँकि चीन की भी ये हिस्ट्री रही है कि मौके पे आके चीन जो है वो ये लेक्चर देना शुरू हो जाता है कि आपस में डायलॉग करो। चीन की पाकिस्तान के साथ जो हिस्ट्री है वो आपके सामने है, एक तरह की बहुत ही डोमिनेटिंग किस्म की क्लाइंट स्टेट की हिस्ट्री। लेकिन जब कभी भी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो उसमें भी चीन ये मंत्रा पढ़ना शुरू हो जाता है कि जनाब आप अपने मामलात जो हैं वो डायलॉग के ज़रिए हल करें। हालांकि इंडिया के साथ उसकी दुश्मनी का जो स्केल है और जो चीज़ है वो आपके सामने है। अब देखना यह है कि क्या यूक्रेन में क्राइसिस अगर इंटेंसिफाई होते हैं, उसको इंटरनेशनल अरीना में ले जाया जाता है, वहाँ पे फाइट होती है, तो उसमें चीन खुल के सामने आता है या नहीं। लेकिन अगर चीन उसमें वही कहना शुरू हो जाए जो उसने आज कहा कि जी आप डायलॉग करें, तो फिर जो है आप समझ लें रूस और चीन के दरमियान कोई बड़ी ब्रेक थ्रू नहीं है, ये मैं आपको बता दूं, फिर चीज़ें रिकंसिडर होंगी।
ठीक है। रॉयटर्स ने ये रिपोर्ट किया है अभी थोड़ी देर पहले, जब चाइना की जो फॉरेन ऑफिस की स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग की, एक जैम पैक्ड मीडिया ब्रीफिंग थी जिसमें उन्होंने रिजेक्ट किया है, they have not called it as an invasion. उन्होंने इन्वेजन नहीं कहा है उसे। उनसे बार बार ये सवाल पूछा गया कि do you consider this as an invasion and they replied no. इसके इसका क्या मतलब है?
इसका मतलब ये है कि पूरी दुनिया इस वक्त जो वेस्टर्न दुनिया है वो इस पे मुत्तफ़िक है कि ये इन्वेजन है और इसको ये बाकायदा इन्वेजन कह के कंडेम कर रहे हैं।
हम्म
ये जो नेटो कंट्रीज हैं, कम अज़ कम अगर वेस्ट पूरा नहीं तो तो ज़ाहिर है चीन ये तासर देना चाहता है कि we do not agree with you, लेकिन हम इसको एक्ट जो है वो गलत एक्ट समझते हैं।
एब्सोल्युटली।
यानी वो ये भी
उन्होंने कंडेम नहीं किया है, उन्होंने उन्होंने कंडेम नहीं किया है, उन्होंने ये कहा है कि आप रिस्ट्रेंट करें।
वहाँ तो वही ना, तो रिस्ट्रेन का मतलब यही है कि आपको गलत काम कर रहे हैं जो ना करें। अगर सही काम के लिए तो कोई रिस्ट्रेन करने के लिए नहीं कहेगा अगर गहराई में जाएं।
ठीक है।
<coughs> लेकिन यही मैं कह रहा हूँ जो इबाम है चीन की पॉलिटिक्स में और राह है। आपको याद होगा कि ये हंगरी में क्या हुआ था, हंगरी या बल्गारिया, मुझे एग्जैक्ट मुमकिन है नहीं, हंगरी में भी हुआ था जब इन्होंने वहाँ पे एम्बेसी पे जो है हमला किया था, तो चीन की एम्बेसी पे भी वो गिर गया था, बम गिर गया था।
जॉर्जिया में।
तो चीन का रवैया कैसा था। अब चीन जो है ना वो समझता है कि sometime they play very mature politics, और वो समझते हैं कि हम दुनिया में जो है वो हमारी एक पॉलिसी है कि किसी कॉन्फ्लिक्ट में हमें जो है वो पार्टी नहीं बनना चाहिए, बल्कि कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने की पॉलिसी जो लिखा हुआ है उनके मैनिफेस्टो में वो ये है कि दुनिया को हम इनकरेज करेंगे जी आप अपने मामलात गुफ्तो शनीद से हल करें, we are not party to the dispute. अगर वो इस उसूल को जो प्रिंसिपल है, और ये प्रिंसिपल पीछे से चला आ रहा है, ये सिर्फ कोई चेयरमैन माओ के ज़माने से नहीं बना, बल्कि ये पीछे जो चाइनीज़ हिस्ट्री है उसका भी एक सुनहरी उसूलों में से एक है। तो इसको अगर वो लेके चलते हैं यूक्रेन के सवाल पे और कहते हैं नहीं जी हम इसको कंडेम नहीं करते और यूक्रेन के और रशिया के साथ खड़े नहीं होते, तो फिर मैंने कहा कि एक प्रॉब्लम खड़ा होगा और रूसी इस चीज़ को जो है they wouldn't like it because they are expecting.
और अगर वो कंडेम नहीं करते हैं रूस को, और जिस तरह का रिस्पॉन्स, बड़ा ठंडा रिस्पॉन्स दिया है नेटो ने, आपका क्या ख्याल है कि क्या इससे चीन के हौसले बुलंद होंगे ताइवान के ऊपर कोई हमला करने में?
डेफिनेटली ये बिल्कुल क्लियर है जी, ये खुद वेस्ट के पूरे जो दानश्वर हैं वो मानते हैं क्लियरली कि there is a lot in common in Ukraine and Taiwan। जो कुछ रूस जो है वो कामयाब होगा यूक्रेन में करने का, चाइन चाइना जो है वो ट्राई करेगा उसका रेप्लिका, और उसमें हमें एक ही तरह के हालात का सामना होगा। लेकिन अब ज़ाहिर है कि इस खौफ की वजह से वेस्ट जो है वो एडवेंचर तो नहीं कर सकता ना, कि अब रूस के ख़िलाफ़ फ़ौजें डालना भी तो कोई आसान काम नहीं है ना। ये भी तो देखना है कि this is this is very very difficult decision कि आप जो है वो फ़ौजें उतार दें यूक्रेन में, जैसा कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ इन डिटेल कि उसका फॉल आउट जो है वो नाकाबिल तसव्वुर खौफनाक तबाही है।
सही। जी। बशानी साहब, आज आपने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे फिर बात होगी।
Thank you जनाब, thank you.